नमस्कार प्रिय दर्शकों, Knowledge Conch चैनल के एक और एपिसोड में आपका स्वागत है। आज हम प्रचुरता के एक पौराणिक दिव्य तांबे का बर्तन Akshaya Patra की रहस्यमय कहानी को जानने के लिए MAHABHARATH के पौराणिक क्षेत्रों में एक दिलचस्प यात्रा पर निकल पड़े हैं। यह एक ऐसी कहानी है जो प्राचीन और आधुनिक को जोड़ती है, एक पौराणिक अवधारणा को वास्तविक दुनिया की पहल से जोड़ती है जो लाखों लोगों का पोषण करती है। MAHABHARATH कथा। हमारी कहानी महाकाव्य MAHABHARATH से शुरू होती है, जो एक प्राचीन भारतीय महाकाव्य है जो कुरु वंश की कहानी बताता है। इस महान गाथा में पौराणिक महत्व रखते हुए Akshaya Patra की अवधारणा का उल्लेख किया गया है। दिव्य उपहार। MAHABHARATH के अनुसार भगवान सूर्यदेव ने एक बार सबसे बड़े पांडव युधिष्ठिर को Akshaya Patra दिया था, एक दिव्य पात्र जो हर दिन भोजन की असीमित आपूर्ति करता था, जो हर दिन पांडवों को भोजन की कभी न खत्म होने वाली आपूर्ति प्रदान करता था। जीविका का एक साधन। पांडवों के अज्ञातवास के दौरान Akshaya Patra ने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। इससे सुनिश्चित हुआ कि वे कभी भूखे न रहें, क्योंकि जहाज हमेशा उनके भरण पोषण के लिए पर्याप्त भोजन उपलब्ध कराता था। दुर्वासा का आगमन एवं स्थितियां। पांडवों के वनवास के दौरान दुर्वासा और उनके कई शिष्य हस्तिनापुर पहुंचे। दुर्योधन अपने मामा शकुनी के साथ ऋषि को संतुष्ट करने में कामयाब रहा। दुर्वासा इतने प्रसन्न हुए कि उन्होंने उन्हें वरदान दे दिया।
एक बार, केवल एक बार अपनी सेवा का अवसर मेरे भाई पांडवों को प्रदान कर दीजिए।
दुर्योधन गुप्त रूप से चाहता था कि दुर्वासा क्रोध में पांडवों को श्राप दे।
आप जानते हैं कि आप क्या कह रहे हैं? नहीं आपने, मगर आप बात नहीं कर है मामाश्री, मैंने नहीं जाने दूंगा।
उसने ऋषि को द्रौपदी के भोजन करने के बाद जंगल में अपने चचेरे भाइयों से मिलने के लिए कहा, यह जानते हुए कि पांडवों के पास उसे खिलाने के लिए कुछ नहीं होगा।
संकेत को समझो भांजे, इस समय वनवासी है, अभाव का जीवन व्यतीत कर रहे हैं। यदि इस समय ऋषिवर दुर्वासा अपने शिष्य मंडली के साथ उनके यहाँ अतिथि बनकर जाते हैं भांजे, तो वो उन्हें खिलाएंगे कैसे? अरे जिनका अपना खाने का ठिकाना ना हो वो किसी को क्या खिलाएगा?
इसलिए दुर्योधन के अनुरोध के अनुसार दुर्वासा और उनके शिष्यों ने जंगल में पांडवों से उनके आश्रम में मुलाकात की।
ऋषि को सामने लाकर अपना अतिथि धर्म ना निभा पाने के कारण क्या तो पांडव आत्महत्या कर लेंगे ऋषिवर अपने शाप से उन्हें नष्ट भ्रष्ट कर देंगे।
निर्वासन की इस अवधि के दौरान पांडव अपना भोजन Akshaya Patra के माध्यम से प्राप्त करते थे, जो द्रौपदी के भोजन समाप्त करने के बाद हर दिन समाप्त हो जाता था।
के साथ तुम्हें एक बात और माननी होगी। कौन सी बात मामाश्री? ऋषि से कहना, ऋषि से कहना कि जब पांडवों के साथ साथ द्रौपदी भी भोजन से तृप्त हो चुकी हो, तब अपने शिष्य मंडली के साथ पांडवों के सौभाग्य में वृद्धि करने ऋषिवर जाएं।
हालांकि अपने अप्रत्याशित स्वभाव के लिए जाने जाने वाले ऋषि दुर्वासा ने एक शर्त रखी। एक बार जब पांडवों की पत्नी द्रौपदी ने अपना भोजन समाप्त कर लिया तो Akshaya Patra उस दिन के लिए भोजन का उत्पादन बंद कर देता था।
मैं ऋषिवर से ऐसा ही वरदान मांगकर उन पांडवों को भयानक संकट में धकेल दूंगा।
द्रौपदी की दुर्दशा। एक अवसर पर अपने वनवास के दौरान द्रौपदी ने खुद को एक चुनौतीपूर्ण स्थिति में पाया। Akshaya Patra द्वारा चावल का केवल एक दाना उपलब्ध कराने के कारण वह अनिश्चित थी कि आए हुए कई संतों को कैसे खिलाया जाए। चूंकि उस दिन दुर्वासा के आने से पहले ही द्रौपदी खाना खा चुकी थी, इसलिए उन्हें परोसने के लिए कोई भोजन नहीं बचा था और पांडव बहुत चिंतित थे कि अगर वे ऐसे आदरणीय ऋषि को खाना नहीं खिला पाए तो उनका क्या होगा। दैवीय हस्तक्षेप।
जब दुर्वासा और उनके शिष्य नदी पर स्नान कर रहे थे, द्रौपदी ने कृष्ण से मदद की प्रार्थना की। कृष्ण तुरंत द्रौपदी के सामने प्रकट हुए और कहा कि वह बहुत भूखे हैं और उनसे भोजन मांगा। द्रौपदी हताश हो गई और कहा कि उसने कृष्ण से प्रार्थना इसलिए की थी क्योंकि उसके पास देने के लिए कोई भोजन नहीं बचा था। तब कृष्ण ने उनसे अक्षय पात्र लाने के लिए कहा। जब उसने ऐसा किया तो उसने चावल का एक दाना और सब्जी का एक टुकड़ा जो उसे बर्तन में चिपका हुआ मिला खा लिया और घोषणा की कि वह भोजन से संतुष्ट है। इससे दुर्वासा और उनके शिष्यों की भूख शांत हो गई, क्योंकि कृष्ण की संतुष्टि यहाँ संपूर्ण ब्रह्मांड में व्याप्त सर्वोच्च सत्ता के रूप में चित्रित का अर्थ सभी जीवित चीजों की भूख की संतुष्टि था। ऋषि दुर्वासा और उनके शिष्य स्नान के बाद पांडवों के आश्रम में वापस आए बिना चुपचाप चले गए, क्योंकि उन्हें डर था कि उन्हें परोसे जाने वाले भोजन को अस्वीकार करने के उनके अभद्र व्यवहार पर पांडवों की क्रोधपूर्ण प्रतिक्रिया का सामना करना पड़ेगा। उन्हें अक्षय पात्र आज वर्तमान समय में तेजी से आगे बढ़ते हुए अक्षय पात्र की अवधारणा पौराणिक कथाओं से आगे निकल गई है। Akshaya Patra foundation international society for Krishna consciousness ISKCON का एक गैर लाभकारी ट्रस्ट है जो बेंगलोर, कर्नाटक, भारत में स्थित है। संगठन की स्थापना वर्ष 2000 में हुई थी। संगठन भारत में मध्याह्न भोजन योजना, एक स्कूल दोपहर का भोजन कार्यक्रम संचालित करता है। यह एक वास्तविक दुनिया की पहल है जो हर दिन लाखों स्कूली बच्चों को पौष्टिक भोजन प्रदान करती है। अक्षय पात्र भारत के सरकारी स्कूलों में मध्याह्न भोजन योजना को लागू करने के लिए भारत सरकार का सबसे बड़ा भागीदार है। यह योजना सार्वजनिक निजी भागीदारी पर आधारित है। निष्कर्ष और वहां आपके पास है MAHABHARATH से अक्षय पात्र की पौराणिक कहानी बहुतायत का एक बर्तन जिसने पांडवों को उनके निर्वासन के दौरान सहारा दिया था। आज अक्षय पात्र की भावना अक्षय पात्र फाउंडेशन जैसे संगठनों के नेक प्रयासों के माध्यम से जीवित है, जो अनगिनत बच्चों के दिमाग और शरीर को पोषित कर रही है। Knowledge Conch चैनल पर हमसे जुड़ने के लिए धन्यवाद। मिथक और वास्तविकता के दायरे को जोड़ने वाली अधिक कहानियों के लिए बने रहें। अगली बार तक ज्ञान की खोज आपके मार्ग का मार्गदर्शन कर सकती है। कृपया अधिक जानकारीपूर्ण कॉन्सेप्ट वीडियो के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। आप सभी को धन्यवाद।